नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रविंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Gyan Sagar. दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया कि कान में दर्द कितने प्रकार के होते हैं, कान में दर्द होने के लक्षण क्या दिखाई देते हैं और कान में दर्द होने के मुख्य कारण क्या हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कान में दर्द के और अन्य कारण क्या हो सकते हैं जो कि हमने पिछले वीडियो में आपको नहीं बताया। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों, नवजात शिशुओं में बोतल से दूध पिलाने की एक मुख्य प्रथा है। बहुत से लोग, ज़्यादातर लोग बच्चों को बोतल से दूध पिलाते हैं, जिसके कारण उनके मुंह में दर्द होने लगता है और उसके बाद कान में दर्द होने लग जाता है। तो दोस्तों, मैं यही सलाह दूंगा कि बच्चों को बोतल से दूध ना पिलाएं, कम से कम पिलाएं, जिससे कि उनके कान में दर्द नहीं हो। आप कान में किसी भी प्रकार की कोई तिली या फिर कोई ऐसी वस्तु ना डालें जो कि कान में जाके प्रॉब्लम क्रिएट करे या जिसके कारण कान में दर्द हो। ये मुख्य कारण है जो हम आपको वन बाय वन बता रहे हैं। दोस्तों, यदि आप नहाते हैं और कान में साबुन, शैम्पू चला जाता है तो कई बार उसके कारण भी दर्द होने लग जाता है। दोस्तों, इसके अलावा नहाते टाइम पर यदि आपके कान में पानी चला जाता है और आपका कान बंद हो जाता है तो इसके कारण आपके कान में दर्द होने लग जाता है। और यदि आप तैराकी के शौकीन हैं या स्विमिंग पूल में नहा रहे हैं तो ऐसा पानी चला जाता है जिसके कारण आपके कान में बैक्टीरिया भी हो जाते हैं और कान में दर्द होने लग जाता है। दोस्तों, कानों को बार-बार धोने की आदत भी होती है कुछ लोगों को, जिसके कारण संक्रमण होता है, इन्फेक्शन होता है। कान की नलिका में बहुत कम जगह होने के कारण भी उसमें पानी रह जाने की संभावनाएं हो जाती हैं। बच्चों के कान की नलिका वयस्कों के मुकाबले कम खुली होती है, इसलिए ये ज़्यादा बच्चों में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। दोस्तों, इसके अलावा हेडफोन का यदि आप लिमिट से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं या फिर आपको स्किन की एलर्जी है, एक्जिमा है, बालों के प्रोडक्ट से होने वाली त्वचा की समस्याएं हैं तो उसके कारण भी कान में प्रॉब्लम होने लग जाती है। दोस्तों, बचाव कैसे किया जाए, कुछ हम आपको बचाव के उपाय बता रहे हैं। बच्चों के आसपास धूम्रपान नहीं करें, वैसे तो धूम्रपान करना ही नहीं चाहिए। दूसरे व्यक्तियों द्वारा किए जाने वाले धूम्रपान से निकला हुआ धुआं भी बच्चों के कान में संक्रमण का कारण बन सकता है। इसके अलावा बाहरी कान संक्रमण की रोकथाम के लिए कोई बाहरी वस्तु कान में न डालें। हेडफोन का इस्तेमाल कम से कम करें। नहाने और तैराकी करने के बाद कानों को अच्छी तरह सुखाएं, अच्छी तरह साफ करें। एलर्जी के कारण बनने वाली चीज़ों से बचें और एलर्जी की रोकथाम के लिए आप वह सब उपाय करें जो आपको करने चाहिए।
तो दोस्तों, आज हमने कुछ कारण और आपको कान में दर्द के बचाव बताए हैं। फिर भी यदि किसी को कान में दर्द हो जाता है तो अगले वीडियो में हम बताएंगे कि घरेलू उपायों के द्वारा कान के दर्द को यानी ईयर इन्फेक्शन को यानी ईयर पेन को किस तरह से आसानी से दूर किया जा सकता है। दोस्तों, यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और जो ज़रूरतमंद लोग हैं उन तक यह वीडियो ज़रूर पहुंचाएं, यानी इस वीडियो को शेयर करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि नए नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद दोस्तों।